दोस्तों जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है, चुनावी माहौल के कम से कम मोर देन हाफ परसेंट सीटें देखिएगा बुक हो चुकी हैं। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपडेट मैं आपके लिए ला रहा हूँ, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए, जस्ट एक घंटे पहले ये अपडेट आया है, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये सबसे बेस्ट टाइम है आपके इन्वेस्ट करने का। जब डेली लाइफ हाई बन रहा था तो आप इन्वेस्ट कर रहे थे, जब डेली महंगा हो रहा था बाजार तब आप इन्वेस्ट कर रहे थे। आज वही सारी चीज़ें आपको 40% के डिस्काउंट पे मिल रही हैं, तो आप इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए ये अपडेट बहुत अच्छी और संजीवनी जैसी होगी कि एक्चुअल में माहौल कैसा बनाया जाता है ताकि रिटेलर पैसा ना कमा पाए। एक एक करके बात को समझिएगा, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले आपको पता है, मैंने आपको पहले बताया था फौलादी सट्टा बाजार, ये सबसे इंपॉर्टेंट सट्टा बाजार है, ये एक्चुअल में प्रिडिक्शन करता है और आपको पता है कि इनके prediction most of the time सही रहते हैं और इसके बेसिस पे मार्केट डिस्काउंट होता है या तेजी देता है। तो एक्चुअल में देखिएगा, यहाँ पे आपको जो हेडिंग देखने को मिल रही होगी कि चौथे चरण की वोटिंग के बीच, यानी कि आज के फेसबुक करने के बाद, आज की फेज की वोटिंग के देख नज़र नज़रअंदाज ना किया जाए तो बीजेपी को अब 300 सीटें भी नहीं मिल रही हैं। अब देखिए इस पे ही मार्केट गिर जाता है। अगर आप देखेंगे तो ऐसे केवल हेडिंग देख लीजिए आप तो लगेगा अरे अब तो गड़बड़ हो गया, बीजेपी कहीं ऐसा ना हो कि बहुमत ना ला पाए, कहीं ऐसा ना हो कि कुछ जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया है वो ना हो पाए। तो बिल्कुल देखिएगा एग्जैक्ट लोकेशन, एग्जैक्ट देखिएगा चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि एफ I I इस मार्केट को लोकेट कहाँ पे करना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको पता है कि जब बाज़ार भाग रहा था और पहले दो चरण की वोटिंग के बाद से बाज़ार में तेज़ी थम गई, तो उसका पहला कारण था जो 400 पार कहा जा रहा था उसके प्रिडिक्शन कम हुए। फौलादी सट्टा बाजार ने पिछले प्रिडिक्शन में बताया था कि 330 से 350 के बीच में सीटें बीजेपी की आते हुए देखने को मिल रही हैं, मतलब बीजेपी और एनडीए के आते हुए देखने को मिल रही हैं। और ये जब प्रिडिक्शन 400 से कम आया, यानी कि 400 से जैसे ही डिक्लाइन हुआ वैसे ही तुरंत अगर आप देखेंगे तो बाजार गिरने लगा था। अब देखिएगा जो प्रिडिक्शन चौथे फेज के बाद आया है कि बीजेपी को 300 सीट नहीं मिल रही, तो आपको भी पता है कि जब आप 400 के लेवल के इंसान होगे तो मार्केट और एफआईआई आपको 400 के लेवल पे वैल्यूएशन देगा। जब आप 350 के होगे तो 350 का वैल्यूएशन देगा, और जब आप 330 या 300 के होगे तो आपको उस तरीके का वैल्यूएशन देखने को मिलेगा। तो जस्ट रुझान जो कह रहे हैं कि बीजेपी की 300 सीटें भी नहीं आ रही हैं, तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि अगर आप चेकआउट करेंगे जो 400 पार का नारा था वो धूमिल हो रहा है और माना जा रहा है कि बीजेपी को 300 सीटें यानी इंडिविजुअल बीजेपी कितनी सीटें ला रही है ये पहले बताना आपके लिए ज़रूरी है। तो पहले ये माना जा रहा है कि बीजेपी की इंडिविजुअल सीटें आ रही हैं 296 से 300 के बीच में, अकॉर्डिंग टू द प्रिडिक्शन. इसमें हमेशा देखिएगा सत्रह बीस अट्ठारह बीस इस तरीके का अंतर आता है, यानी कि यहाँ पे 10 सीटें बढ़ भी सकती हैं और 10 सीटें कम भी हो सकती हैं। तो आपको पता है कि जब पहले 330 सीटों का अनुमान था, 310 सीटों का अनुमान था बीजेपी का, तो वो चीज़ें थोड़ी सी 10 सीटें कम हो गई, तो मार्केट उसको डिस्काउंट कर रहा है। लेकिन सरकार क्लियरिटी के साथ बीजेपी बना रही है, चूंकि एनडीए की मिलाकर 330 सीटें तक बीजेपी ले आएगी, यानी कि एनडीए गठबंधन ले आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि पूरी तरीके से ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि बीजेपी की जो सीटें हैं वो आपको 300 के आसपास आते हुए देखने को मिलेंगी। टोटल एनडीए देखिएगा 330 से 350 के बीच में आता हुआ देखने को मिलेगा। बीजेपी की सरकार जैसे ही देखिएगा सत्ता में आएगी तो तुरंत आपको देखिए यहाँ पे क्या होगा, तुरंत आपको ये जो अपॉर्चुनिटी है तब वहाँ पे धूमिल हो जाएगी। ये जो अपॉर्चुनिटी है कि आप इन्वेस्ट तो कर सकते हो, ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं कर सकते हो तो आप इन्वेस्ट तो कर सकते हो। सस्ते बाजार में हमेशा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट के लिए अगर आप देखेंगे तो ये बेस्ट टाइम है, ये कंफर्म है कि आने वाले टाइम में बीजेपी की गवर्नमेंट बनेगी और तब बाजार भागेगा। तो फोकस करिएगा। राम राम।